हेलो दोस्तों, तो आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Indian exam maker पर। तो दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं मध्य प्रदेश पुलिस 2023 के लिए जीके प्लस साइंस के ऐसे टॉप के प्रश्न जो आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। और दोस्तों आज की ये वीडियो क्लास आज की बेस्ट रिवीजन की क्लास होने वाली है, क्योंकि दोस्तों ये सभी क्वेश्चन हमने पिछली वाली वीडियो से मिक्सचर करके लिए हैं। जो जो क्वेश्चन आपके लिए एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है सिर्फ वही वही, इसलिए दोस्तों एक एक क्वेश्चन को बहुत ही ध्यान से पढ़ते जाना, एक भी क्वेश्चन को स्किप मत करना। और दोस्तों इनकी प्रैक्टिस करने के लिए आपको पीडीएफ भी मिल जाएगी। तो चलिए आज की क्लास को करते हैं स्टार्ट। क्वेश्चन नंबर वन, मनुष्य के शरीर का सामान्य तापक्रम कितना होता है? ऑप्शन ए अट्ठानवे दशमलव छः डिग्री फ़ारेनहाइट, या फिर ऑप्शन बी अड़तीस डिग्री सेल्सियस, या फिर ऑप्शन सी तीन सौ बत्तीस केल्विन, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए अट्ठानवे दशमलव छः डिग्री फ़ारेनहाइट। क्वेश्चन नंबर दो, मनुष्य का सामान्य रक्तचाप ब्लड प्रेशर यानी कि बीपी कितना होता है? ऑप्शन ए एक सौ पचास बटे अस्सी, ऑप्शन बी एक सौ पचास बटे नब्बे, या फिर ऑप्शन सी एक सौ बीस बटे अस्सी, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी एक सौ बीस बटे अस्सी। दोस्तों यहाँ पर एम एम को याद मत रखना, एक सौ बीस बटे अस्सी को याद रखना। क्वेश्चन नंबर तीन, मानव शरीर में जल की मात्रा कितनी होती है? ऑप्शन ए अस्सी परसेंट, पचहत्तर परसेंट, नब्बे परसेंट, या फिर ऑप्शन डी अड़सठ परसेंट। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए अस्सी परसेंट। मानव शरीर में जल की मात्रा अस्सी परसेंट होती है। क्वेश्चन नंबर चार, बंगाल को मुगल साम्राज्य से पृथक कर स्वतंत्र किया। ऑप्शन ए मुर्शीद कुली खान ने, या फिर ऑप्शन बी सादत खान ने, या फिर ऑप्शन सी सरफराज खान ने, या फिर ऑप्शन डी कोई अन्य। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए मुर्शीद कुली खान ने। बंगाल को मुगल साम्राज्य से पृथक कर स्वतंत्र किया था, ये था मुर्शीद कुली खां। क्वेश्चन नंबर पाँचवा, विधवा पुनर्विवाह कानून कब बना? ऑप्शन ए अठारह सौ तिरपन ईस्वी में, अठारह सौ छप्पन ईस्वी में, अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में, या फिर अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में। तो दोस्तों इसका सही आंसर बताइएगा जल्दी से। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी अठारह सौ छप्पन ईस्वी में। विधवा पुनर्विवाह कानून अठारह सौ छप्पन ईस्वी में बना था। क्वेश्चन नंबर छः, अंग्रेजों ने फूट डालो और शासन करो की नीति कब अपनाई? ऑप्शन ए अठारह सौ सतहत्तर ईस्वी के बाद, या फिर ऑप्शन बी अठारह सौ तैंतीस ईस्वी, अठारह सौ अट्ठावन, या फिर सत्रह सौ निन्यानवे। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन सी अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी के बाद। क्वेश्चन नंबर सात, पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात से निम्नलिखित में से कौन सी भौतिक राशि प्राप्त की जाती है? ऑप्शन ए त्वरण, ऑप्शन बी द्रव्यमान, ऑप्शन सी बल, या फिर ऑप्शन डी वेग। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन बी द्रव्यमान। पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात से जो भौतिक राशि प्राप्त होती है वो आपकी द्रव्यमान है। क्वेश्चन नंबर आठ, चलती हुई बस या ट्रेन में जब अचानक ब्रेक लगती है तो उसमें बैठे हुए यात्री आगे की दिशा में झुक या गिर जाते हैं, इनमें से किन कारणों से ऐसा होता है? ऑप्शन ए न्यूटन की गति का तीसरा नियम, ऑप्शन बी न्यूटन की गति का दूसरा नियम, या फिर ऑप्शन सी न्यूटन की गति का पहला नियम, या फिर ऑप्शन डी सापेक्षता का नियम। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन सी न्यूटन की गति का पहला नियम। दोस्तों जब चलती हुई बस या ट्रेन जब अचानक से रुकती है तो उसमें बैठे यात्री आगे की दिशा में झुक जाते हैं, ऐसा न्यूटन की गति के पहले नियम के अनुसार होता है। क्वेश्चन नंबर नौ, रॉकेट का सिद्धांत निम्नलिखित में से किस पर कार्य करता है? ऑप्शन ए आर्किमिडीज का सिद्धांत, ऑप्शन बी न्यूटन की गति का पहला नियम, ऑप्शन सी न्यूटन की गति का दूसरा नियम, या फिर ऑप्शन डी न्यूटन गति का तीसरा नियम। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी न्यूटन की गति का तीसरा नियम। दोस्तों ये रॉकेट सिद्धांत न्यूटन की गति के तीसरे नियम पर कार्य करता है और इसी को हम बोलते हैं क्रिया व प्रतिक्रिया का नियम। क्वेश्चन नंबर दस, यदि हम ध्रुवों से भूमध्य रेखा या यूं कहो कि विषुवत रेखा की ओर जाते हैं तो जी का मान क्या होता है? बढ़ता है, घटता है, या फिर कोई भी परिवर्तन नहीं आता, या फिर ऑप्शन डी 45 डिग्री अक्षांश पर बढ़ता है। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन बी घटता है। दोस्तों जब हम ध्रुवों से भूमध्य रेखा या यूं कहो कि विषुवत रेखा की ओर जाते हैं तो ये जी का मान घटता है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, बुढ़ापे में कौन सी ग्रंथि लुप्त हो जाती है? ऑप्शन ए थाइमस ग्रंथि, option B tibia, option C स्पे स्टेपीस, या फिर ऑप्शन डी कपाल हड्डी। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए थाइमस ग्रंथि। बुढ़ापे में ये थाइमस ग्रंथि लुप्त हो जाती है। क्वेश्चन नंबर बारह, बड़ी आंत की लंबाई कितनी होती है? ऑप्शन ए एक दशमलव पाँच मीटर, ऑप्शन बी चार दशमलव पाँच मीटर, ऑप्शन सी तीन मीटर, या फिर ऑप्शन डी पाँच मीटर। तो दोस्तों इसका सही आंसर जल्दी से बताइएगा क्या होगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए एक दशमलव पाँच मीटर, यानी कि डेढ़ मीटर। बड़ी आंत की लंबाई डेढ़ मीटर होती है। क्वेश्चन नंबर तेरह, किस वैज्ञानिक ने डीएनए का विश्लेषण सबसे पहले किया था? ऑप्शन ए वाटसन और क्रिक, ऑप्शन बी डार्विन और लैमार्क, या फिर ऑप्शन सी न्यूटन, या फिर ऑप्शन डी जहांगीर भाभा। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए वाटसन और क्रिक। यही जो दो वैज्ञानिक थे जिन्होंने डीएनए का विश्लेषण सबसे पहले किया था। क्वेश्चन नंबर चौदह, डब्ल्यूबीसी का मुख्य कार्य क्या है? ऑप्शन ए सीओ टू ले जाना, ऑप्शन बी ओ टू ले जाना, या फिर ऑप्शन सी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाना, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन सी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाना। दोस्तों यही डब्ल्यूबीसी का कार्य होता है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, मुगल काल में सर्वप्रथम किस शहर में अंग्रेजों ने अपने कारखाने स्थापित किए? Option A Madras, option B Kolkata, option C Mumbai, या फिर ऑप्शन डी सूरत। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन डी सूरत। मुगल काल में सर्वप्रथम सूरत शहर में अंग्रेजों ने अपने कारखाने स्थापित किए थे। क्वेश्चन नंबर सोलह, पहली सहायक संधि कौन सी थी? Option A Rohilkhand, option B Nizam, option C Awadh, या फिर ऑप्शन डी झांसी। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन बी निजाम। पहली सहायक संधि निजाम थी।
क्वेश्चन नंबर सत्रह, कर्नाटक संगीत का पितामह किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए मुत्तुस्वामी दीक्षितर, या फिर ऑप्शन बी त्यागराज, या फिर ऑप्शन सी पुरंदरदास, या फिर ऑप्शन डी स्वाति त्रिपाल। तो दोस्तों इसका सही आंसर बताइएगा। तो दोस्तों इसका सही answer option C Purandardas. Question number अठारह, किसके शासन काल में प्रथम चीनी यात्री भारत में आया था? Option A Samudragupta, option B Chandragupta प्रथम, या फिर ऑप्शन सी हर्षवर्धन, या फिर ऑप्शन डी चंद्रगुप्त द्वितीय। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका सही आंसर है चंद्रगुप्त द्वितीय, ऑप्शन नंबर डी है। चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में प्रथम चीनी यात्री भारत में आया था। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, निम्नलिखित मुगल शासकों में से किसे प्रिंस ऑफ बिल्डर्स के नाम से पुकारा जाता है? ऑप्शन ए अकबर, बाबर, शाहजहां, या फिर ऑप्शन डी जहांगीर। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन सी शाहजहां। दोस्तों इस शाहजहां को प्रिंस ऑफ बिल्डर के नाम से पुकारा जाता है। क्वेश्चन नंबर बीस, सिख समुदाय के अंतिम गुरु कौन थे? Option A Guru Arjan Dev, option B Guru Tegh Bahadur, या फिर गुरु गोविंद सिंह, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी गुरु गोविंद सिंह। सिख समुदाय के जो अंतिम गुरु थे ये थे गुरु गोविंद सिंह। दोस्तों ये क्वेश्चन आपके एग्जाम को लेकर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए कि क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ते जाना। और दोस्तों वीडियो पसंद आ रही हो तो एक लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर देना। क्वेश्चन एसआई पद्धति में तापमान की इकाई है क्या है? Option A degree centigrade, kelvin, degree Celsius, या फिर ऑप्शन डी डिग्री फ़ारेनहाइट। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी केल्विन। दोस्तों एसआई पद्धति में तापमान की जो इकाई होती है ये केल्विन होती है। क्वेश्चन नंबर बाईस, जलप्रपात के अधस्थल पर जल का तापमान ऊपर की अपेक्षा अधिक होने का क्या कारण है? तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, गिर रहे जल की गतिज ऊर्जा ऊष्मा में बदल जाती है। क्वेश्चन नंबर तेईस, ठंडे प्रदेशों में पारा के स्थान पर अल्कोहल को तापमाती द्रव्य के ऊपर वरीयता दी जाती है, ऐसा क्यों? तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, अल्कोहल का द्रवणांक पारा से कम होता है। क्वेश्चन नंबर चौबीस, ठोस कपूर से कपूर वाष्प बनने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो दोस्तों क्या होगा इसका सही आंसर? ऑप्शन ए हिमीकरण, ऑप्शन बी ऊर्ध्वपातन, ऑप्शन सी वाष्पीकरण, या फिर ऑप्शन डी पिघलना। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी ऊर्ध्वपातन। दोस्तों ठोस कपूर से कपूर सीधा वाष्प में बदल जाता है, ये ऊर्ध्वपातन की क्रिया के कारण होता है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, पीलिया किसके संक्रमण के कारण होती है? ऑप्शन ए यकृत, ऑप्शन बी मस्तिष्क, ऑप्शन सी लंग्स, या फिर ऑप्शन डी प्लीहा। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए यकृत, यानी कि लीवर। पीलिया किसके संक्रमण के कारण होता है? ये आपका लीवर के संक्रमण के कारण होता है। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर छब्बीस, कौन सी गैस ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी है? Option A oxygen, option B methane, या फिर ऑप्शन सी कार्बन डाइऑक्साइड, या फिर ऑप्शन डी कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन। तो दोस्तों इसका सही आंसर है आपका ऑप्शन डी कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन। दोस्तों ये गैस आपकी ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी हैं। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, डेंगू बुखार में मानव शरीर में किसकी कमी होती है? Option A platelets, option B haemoglobin, option C शर्करा या फिर ऑप्शन डी जल। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए प्लेटलेट्स। डेंगू बुखार में मानव शरीर में प्लेटलेट्स की कमी हो जाती है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, दिल का दौरा किस कारण से होता है? ऑप्शन ए हृदय पर जीवाणुओं का हमला, ऑप्शन बी हृदय की गति रुक जाना, ऑप्शन सी हृदय में रक्त की आपूर्ति या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन सी हृदय में रक्त की आपूर्ति। दिल का दौरा इसी के कारण होता है जब आपके हृदय में रक्त की आपूर्ति होती है। क्वेश्चन नंबर उनतीस, भारत की प्रथम महिला शासक बनी थी? ऑप्शन ए चांद बीबी, रजिया बेगम, रानी लक्ष्मीबाई या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी रजिया बेगम। भारत की प्रथम महिला शासक रजिया बेगम बनी थी। क्वेश्चन नंबर तीस, जुकाम होने का कारण क्या है? ऑप्शन ए जीवाणु, ऑप्शन बी कवक, विषाणु या फिर ऑप्शन डी प्रोटोजोआ। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन सी विषाणु। जुकाम होने का कारण ये विषाणु होती है। नंबर इकतीस, भारत में प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी था? Option A Mahmud Ghaznavi, option B Qutubuddin Aibak या फिर ऑप्शन सी मोहम्मद बिन कासिम या फिर ऑप्शन डी मोहम्मद गौरी। तो दोस्तों इसका सही answer option C Mohammad bin Qasim. Bharat में प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी मोहम्मद बिन कासिम था। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, प्रथम भारतीय साम्राज्य स्थापित किया गया था कनिष्क द्वारा, हर्ष द्वारा, समुद्रगुप्त द्वारा या फिर ऑप्शन डी चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा। प्रथम भारतीय साम्राज्य चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा स्थापित किया गया था। क्वेश्चन नंबर तैंतीस, किसके समाधि के कारण नांदेड़ गुरुद्वारा सिखों द्वारा पवित्र माना जाता है? ऑप्शन ए गुरु अमरदास की, ऑप्शन बी गुरु अंगद की, गुरु अर्जुन देव की या फिर ऑप्शन डी गुरु गोविंद सिंह की। तो दोस्तों इसका सही answer option D Guru Gobind Singh की। गुरु गोविंद सिंह की समाधि के कारण नांदेड़ गुरुद्वारा सिखों द्वारा पवित्र माना जाता है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, विख्यात सोमनाथ मंदिर को किसने नष्ट किया? Option A Mohammad bin Qasim, Sultan Mahmud, option C Qutubuddin Aibak या फिर ऑप्शन डी मोहम्मद गौरी। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन बी सुल्तान महमूद। विख्यात सोमनाथ मंदिर सुल्तान महमूद के द्वारा नष्ट किया गया था। क्वेश्चन नंबर पैंतीस, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे पुराना स्मारक है? Option A Qutub Minar, option B Taj Mahal, Ajanta गुफा या फिर ऑप्शन डी खजुराहो। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन सी अजंता की गुफाएं। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, ध्वनि तरंगों की प्रवृत्ति इनमें से होती है, कैसी होती है? ऑप्शन ए अनुदैर्ध्य, ऑप्शन बी अनुप्रस्थ, ऑप्शन सी विद्युत चुंबकीय या फिर ऑप्शन डी अप्रगामी। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए अनुदैर्ध्य। दोस्तों ध्वनि तरंगों की प्रवृत्ति अनुदैर्ध्य होती है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस, पराश्रव्य तरंगें वे ध्वनि तरंगें हैं जिनकी आवृत्ति निम्न से होती है। ऑप्शन ए बीस हर्ट्ज से बीस हजार हर्ट्ज तक, ऑप्शन बी बीस किलो हर्ट्ज से अधिक, ऑप्शन सी बीस किलो हर्ट्ज से कम या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी 20 किलो हर्ट्ज से अधिक। और दोस्तों जो ये पराश्रव्य तरंगें होती हैं दोस्तों इनको कुत्ता, बिल्ली, चमगादड़ वगैरह ही सुन सकते हैं, हम इंसान इन पराश्रव्य तरंगों को नहीं सुन सकते हैं। क्वेश्चन नंबर अड़तीस, पानीपत की तीसरी लड़ाई कब हुई थी? ऑप्शन ए सत्रह सौ निन्यानवे, सत्रह सौ इकसठ, सत्रह सौ इकहत्तर या फिर ऑप्शन डी सत्रह सौ उनहत्तर। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन बी सत्रह सौ इकसठ में पानीपत की तीसरी लड़ाई सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में हुई थी। क्वेश्चन नंबर उनतालीस, मुगल साम्राज्य की नींव किस लड़ाई के बाद मानी जाती है? ऑप्शन ए पानीपत की प्रथम लड़ाई, पानीपत की द्वितीय लड़ाई, प्लासी की लड़ाई या फिर ऑप्शन डी बक्सर की लड़ाई। तो दोस्तों इसका सही आंसर ऑप्शन ए पानीपत की प्रथम लड़ाई। चालीस, कीड़े मकोड़ों को घरों से दूर भगाने के लिए प्रयोग में लाया जाने वाला ध्वनि तरंग है। ऑप्शन ए रेडियो तरंग, ऑप्शन बी इंफ्रारेड तरंग, ऑप्शन सी सबसोनिक तरंग या फिर ऑप्शन डी अल्ट्रासोनिक तरंग। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी अल्ट्रासोनिक तरंग। दोस्तों हम अपने घरों से कीड़े मकोड़ों को दूर भगाने के लिए अल्ट्रासोनिक ध्वनि तरंग का ही उपयोग करते हैं। क्वेश्चन नंबर इकतालीस, निम्न में से किस में ध्वनि सबसे तेज गति से चलती है? ऑप्शन ए जल में, ऑप्शन बी वायु में, ऑप्शन सी स्टील में या फिर ऑप्शन डी निर्वात में। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी स्टील में। दोस्तों स्टील में ध्वनि सबसे तेज गति से चलती है, इतना याद रखना। क्वेश्चन नंबर बयालीस, ध्वनि या ध्वनि प्रदूषण इनमें से किससे मापा जाता है? Option A decibel, option B decimal, option C barometer या फिर ऑप्शन डी अल्टीमीटर। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए डेसिबल। दोस्तों ध्वनि या ध्वनि प्रदूषण को हम डेसिबल से मापते हैं। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, स्टेथोस्कोप ध्वनि के किस सिद्धांत पर कार्य करता है? ऑप्शन ए अपवर्तन, ऑप्शन बी परावर्तन, ऑप्शन सी विवर्तन या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी परावर्तन। दोस्तों ये स्टेथोस्कोप ध्वनि के परावर्तन सिद्धांत पर कार्य करता है। क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर चवालीस, शिवाजी के प्रशासन में पेशवा किसे कहा जाता था? ऑप्शन ए रक्षा मंत्री, धार्मिक मामलों का मंत्री या फिर मुख्यमंत्री या फिर ऑप्शन डी न्याय मंत्री। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन सी मुख्यमंत्री को। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, भारत की प्रथम पूर्णतः रंगीन फिल्म कौन सी थी? ऑप्शन ए आन या फिर ऑप्शन बी राजा हरिश्चंद्र, आलम आरा या फिर ऑप्शन डी झांसी की रानी। तो दोस्तों इसका सही आंसर ऑप्शन डी झांसी की रानी। और दोस्तों ये जो आलम आरा थी ये पहली बोलने वाली फिल्म थी और ये हरिश्चंद्र थी ये पहली बिना बोलने वाली फिल्म थी, याद रखना। क्वेश्चन नंबर छियालीस, वियना सम्मेलन कब हुआ था? तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? 1915 ईस्वी, 1820, 1815 या फिर 1920 ईस्वी में। तो दोस्तों इसका सही आंसर ऑप्शन सी 1815 में वियना सम्मेलन 1815 ईस्वी में हुआ था। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, चंद्रमा से पृथ्वी तक आने में प्रकाश को लगभग कितना समय लगता है? ऑप्शन ए एक दशमलव दो पाँच सेकेंड, ऑप्शन बी आठ सेकेंड, ऑप्शन सी आठ मिनट या फिर ऑप्शन डी अस्सी सेकेंड। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए एक दशमलव दो पाँच सेकेंड। दोस्तों चंद्रमा से पृथ्वी तक प्रकाश को आने में एक दशमलव दो पाँच सेकेंड का समय लगता है। और यहीं सूर्य की बात कही जाए कि सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक कितने समय में आता है, तो दोस्तों ये आठ मिनट में आता है करीबन। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, इंद्रधनुष इनमें से किस कारण से बनता है? ऑप्शन ए विवर्तन और अपवर्तन, ऑप्शन बी अपवर्तन और परिक्षेपण, या फिर ऑप्शन सी अपवर्तन और परावर्तन, या फिर ऑप्शन डी प्रकीर्णन और अपवर्तन। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा बताइए जल्दी से। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी अपवर्तन और परावर्तन। दोस्तों इंद्रधनुष अपवर्तन और परावर्तन के कारण से बनता है। क्वेश्चन नंबर उनचास, मृग मरीचिका बनाने वाली परिघटना को क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए ध्रुवीकरण, ऑप्शन बी विवर्तन, ऑप्शन सी पूर्ण आंतरिक परावर्तन, या फिर ऑप्शन डी व्यतिकरण। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा बताइए जल्दी से। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी पूर्ण आंतरिक परावर्तन। दोस्तों मृग मरीचिका बनाने वाली परिघटना को पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर पचास, बोल्शेविक क्रांति कब हुई? ऑप्शन ए अठा उन्नीस सौ पैंतीस में, उन्नीस सौ सत्रह, अठारह सौ निन्यानवे, या फिर ऑप्शन डी उन्नीस सौ पचास में। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन बी उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर इक्यावन, नई आर्थिक नीति जिसे शॉर्ट में बोलते हैं एन ई पी का जन्मदाता था Karl Marx, option B Stalin, option C Lenin, या फिर ऑप्शन डी ट्रॉट्स्की। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन सी लेनिन। नई आर्थिक नीति का जन्मदाता लेनिन था। क्वेश्चन नंबर बावन, अप्रैल थीसिस किसने तैयार की? Option A Karl Marx, Trotsky, Lenin, या फिर ऑप्शन डी स्टालिन। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा आपका option C Lenin. April thesis जो तैयार की थी ये लेनिन ने ही तैयार की थी। क्वेश्चन नंबर चौवन, लाल सेना का गठन किसने किया था? Option A Karl Marx, option B Trotsky, option C Kerensky, या फिर ऑप्शन डी स्टालिन। तो दोस्तों इसका सही आंसर ऑप्शन बी ट्रॉट्स्की। लाल सेना का गठन ट्रॉट्स्की ने किया था। क्वेश्चन नंबर पचपन, भारत में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत किसने की थी? ऑप्शन ए मैकाले ने, ऑप्शन बी कर्जन ने, ऑप्शन सी डलहौजी ने, ऑप्शन डी कॉर्नवालिस ने। तो दोस्तों इसका सही आंसर ऑप्शन ए मैकाले ने। भारत में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत मैकाले ने शुरू की थी। क्वेश्चन नंबर छप्पन, राजा राममोहन राय को सरोकार नहीं था। ऑप्शन ए सती प्रथा की समाप्ति में, विधवा पुनर्विवाह में, या फिर ऑप्शन संस्कृति की शिक्षा में, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका सही आंसर ऑप्शन सी संस्कृति की शिक्षा में राजा राममोहन राय को सरोकार नहीं था। क्वेश्चन नंबर सत्तावन, जलियांवाला बाग हत्याकांड के लिए कौन सा जनरल उत्तरदायी था? Option A general William Bentinck, या फिर जनरल माउंटबेटन, जनरल डायर, या फिर ऑप्शन डी जनरल डलहौजी। तो दोस्तों इसका सही आंसर है option C general Dyer. Jallianwala Bagh हत्याकांड के लिए जनरल डायर जिम्मेदार था। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन, प्रथम मैसूर युद्ध किन के बीच लड़ा गया था? ऑप्शन ए ब्रिटिश और टीपू सुल्तान, ब्रिटिश और हैदर अली, या फिर ब्रिटिश और मीर जाफर, या फिर ऑप्शन डी ब्रिटिश और नवाब सिराजुद्दौला। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन बी ब्रिटिश और हैदर अली के बीच में प्रथम मैसूर युद्ध इन्हीं के बीच में लड़ा गया था। क्वेश्चन नंबर उनसठ, सती प्रथा पर प्रतिबंध किसने लगाया था? Option A Lord Dalhousie, Lord Mountbatten, Lord William Bentinck या फिर ऑप्शन डी लॉर्ड कर्जन। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा option C Lord William Bentinck. In Lord William Bentinck ने ही सती प्रथा पर प्रतिबंध लगाया था। क्वेश्चन नंबर साठ, किस वर्ष में म्यांमार भारतवर्ष से अलग हुआ था? ऑप्शन ए 1950, 1947, 1937 या फिर ऑप्शन डी 1950। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन सी 1937। वर्ष 1937 में म्यांमार भारतवर्ष से अलग हुआ था।
तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर देना, जिससे कि अगली वीडियो क्लास की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके।